अपना रुटबा होता है मलाल वो करे जो दोड में सामिल ही नहीं थे तकलीप अगर हजार हो तो भी सह लेता है इंसान लेकिन जब कोई अपना दिल दुखाता है तो वो बर्दास्त नहीं होता हसकर कबूल क्या कर ली सजाए मैंने जमाने ने दस्तूर ही बना लिया हर इलजाम मुझ पर लगाने का आज वो हमें बता रहे हैं कि नजर अंदाज कैसे करते हैं एक दिन हम उन्हें बताएंगे कि अपसोस किसे कहते हैं उजाले में हर असलियत कहा नजर आती है, अंधेरा ही बता सकता है कि सिदारा कौन है, रिष्टेदार विबक्ष के नेतागी तरह होते हैं, आप चाहे कितना भी अच्छा काम कर लो, लेकिन वो आपकी बुड़ाई जरूर करेंगे हर किसी के जिन्दिगी में समस्याएं हैं, लेकिन इंसान केवल खुद की समस्या को ही सबसे ज्यादा और बड़ा समस्ता है, शिर्फ धोखा देना ही धोखा नहीं होता, बलकि किसी के साथ अपने पन का नाटक करना उससे भी बड़ा धोखा है, बलेड की धार तेज होती है, लेकिन पेर को नहीं काट सकती, कुलहारी मजबूत होती है, लेकिन बाल नहीं काट सकती, है जिनके पास अपने, वो अपनों से जगरते हैं, नहीं जिनका कोई अपना, वो अपनों को तरसते हैं, बदल जाती है जिन्दगी की सच्चाई, उस वक्त, जब कोई हमारा ही हमार पडिंदे से जब बर निकल आते हैं तो अपने आसियाने को भी भूल जाते हैं अच्छे लोगों की सबसे बड़ी खूबी यह होती है कि उन्हें याद रखना नहीं परता वो याद रह जाते हैं किसी का साथ यह सोचकर मत छोड़िये कि उसके पास कुछ नहीं है आपको देन कि एक मोर लेना है रिष्टे और रास्ते दोनों में खुजी देने वाले अपने तो होते ही है पर गम देने वाले भी अजनवी नहीं होते चाहे कितना भी पैसा कमा लो अगर इज्जत नहीं कमा पाए तो हमेशा गरीब ही कहलाओगे पैसे से नहीं मन से अमीर बनो क्योंकि मंदिर में सोने के कलस भले ही लगे हो लेकिन माथा तो पत्थर की सीडियों पर ही जुकाना परता है उनकी फित्रत है वो दर्द देने की रस्म अदा कर रहे हैं हम भी उसूलों के पक्के हैं दर्द सहकर भी वपा कर रहे हैं फार्क होता है अकेले रहने में और अकेले रह में जाते ही समसान में मिट गई सारी लकीर पास पास जल रहे थे राजा और फकीर उजालों में मिल ही जाएगा कोई न कोई तलास उसकी करो जो अंधेरों में भी साथ दे मत करो विश्वास किसी का आज कल लोग अपने फाइदे के लिए माफी तक मांग लेते हैं वो बचपन भी कितना हसीन था जब सरयाम रोया करते थे अब एक भी आशू गिरे तो लोग हजारों सवाल पूछते हैं जिंदिगी में अच्छे लोगों की तलास मत करो खुद अच्छे बन जाओ सायद किसी की तलास पूड़ी हो जाए कभी इस स्वर का नाम जबते जबते बेवजह आखों में आशू आजाए तो समझ लेना संदेश पहुच गया है दुनिया में कोई विव्यक्ति पूर्ण संसकारी नहीं है मरने के बाद ही उसे अंतिम संसकार मिलता है गलत फाहमी रखना गलती करने से ज्यादा खतरनाक है जूट धोका और बाने आपको कुछ पल की खु विश्य में चुकानी पड़ेगी जिन रिस्तों को चीक चीक कर ये बताना पड़े कि हमें तुम्हारी जरूरत है तो समझ लेना कि तुम उनके लिए जरूरी नहीं हो सच्ची परसंसा उन सब्दों में नहीं जो किसी के सामने कहे जाए बलकि उन सब्दों में है जो पीठ अपना है या सिर्फ वक्त बताता है किसी भी बड़ी सफलता का पहला कदम होता है एक बड़ी सोच बड़ा सोचिये बड़ा सोचने के पैसे नहीं लगते कोई टोपी तो कोई पगड़ी बेच देता है मिले अगर भाव अच्छा तो जज़ गुर्शी भी बेच देता है ज जब आप कमजोर और लाचार होंगे और आपके अंदर भूख होगी सामने वाले के लिए हजारों मिठाईयां चकी है जमाने में पर खुशी के आशू से मीठा कुछ भी नहीं है रिस्तो के बाजार में वही व्यक्ति हमेशा अकेला रह जाता है जो दिल और जुबान से साफ होता है मसीनी दोड़ है साहब उम्गलियों से डिलीट कर दी जाती है उम्डभड की यादे आपका विश्वास एक परवत को भी खिसका सकता है जबकी संदे आपके मन में दूसरा परवत खड़ा कर सकता है रंग छोड़ते कपड़े और रंग बदलते लोग कितना भी ब्रांडेडो दिल से उदर ही जाते हैं